तो हेलो दोस्तो कैसे हो अफ सब लोग तो दोस्तो शायद आपने मेरा पिछला ब्लॉग देखा ही होगा तो दोस्तो हमने रात में गाड़ी लोड करके अफिस पर लगा दिये थे रात में हम ट्रिप पर इसलिए ने गए कि गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम थी तो दोस्तो देख सकते हो पिछले टायर में जो लिफ्टिंग का टायर है उपर नीचे नहीं वह रहता उसमें येर कम ती इसलिए हम रात में निकल नहीं पाए तो चलो ठिक करके निकलते हैं से तो दोस्तो देख सकते हो आफ गाड़े में हमने लोड किया है डियोसी लातुर से उसे अनलोड करना है हमें मुडबेदरी मेंगलोर में तो चलो चले तो दोस्तो देख सकते हो आफ गाड़ी साफ आफ कर लिया है तो दोस्तो यहां से निकलना है हमें तो दोस्तो गाड़ी की बैटरी में कुछ प्रॉब्लम थी तो ड्राइवर भाई गये है ठिक करवाने के लिए वो आने तक वेट करेंगे और निकलते हैं यहां से तो चलो तो दोस्तो आ गए ड्रैवर भाई तो निकलते हैं यहां से और कुछ प्रॉब्लम है गाड़े में तो उसे भी ठिक करते हैं तो दोस्तो देख सकते हो गाड़ी के पाटे में कुछ दिक्कती तो पाटे वाले भाई उसे ठिक कर रहे हैं तब तक हम कुछ खा के आ जाते तो चलो दोस्तों तो दोस्तों दो फेर के दो बजे थे तो हम कुछ खाने के लिए इदर आ गए तो दोस्तों गाड़ी के साइड ग्लास का कुछ प्रॉब्लम था तो उसे भी टिक कर लिया जाए और गाड़ी के हेडलाइट में भी कुछ दिक देख सकते हो तो चलो चले तो दोस्तो आभी शाम के साड़े पांच बज रहे तो हम यहां डिजल फूल करके निकलने वाले हैं और यहां एक रिल भी निकलेंगे इंस्टा के लिए तो जलो जलते तो दोस्तो आभी कुछ रात के आठ बज रहे तो दोस्तो हम है सोलापूर बा का ट्रक है उसने तो फूल यूरलोड भराये ऐसा लग रहा कि तो दोस्तो फूल微घा भी रहे हो तो चलो दोस्तों बहुत तेज हो रहयो है तो दोस्तों तो आप रात के कुछ 2.50 बारा बज रहे हैं देख सकते हो हम यहां पर खाना खाने के लिए करें हैं दोस्तों तो ख तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर पार्किंग के लिए भी बहुत जगा है और गाड़ी पीपार्किंग में बहुत लगाई सबड़े लगाया। तो देख सकते आप लोग यहापर तो दोस्तो खाना वाना खा लिया है और ड्राइवर भाई ने बोल दिया है कि यही पर गाड़ी साइट करके सो जाते है और सुबा जल्दी निकलते है तो चलो दोस्तो आज का व्लोग यही स्टॉफ करते है मिलते हैं अगले व्लॉग में तो चलो दोस्तो बाई